मैंने नोटिस किया है कि जो अगरतला बेस्ट न्यूस पेपर्स हैं उनको अपने मन में कुछ भी आता है तो वो छाप देते हैं कभी छापते हैं कि तीप्रा मौथा बीजीपी के साथ जाएगा कभी छापते हैं कि मैं त्रिनमूल के संग हमारा अंडिस्टैनिंग होगा और कभी लिखते हैं कि कॉंग्रिस के संग अंडिस्टैनिंग होगा कभी तो ये भी लिखते हैं कि ये अगर तला में जो पत्रिकार है वो लिखते हैं कि तीप्रा मौथा से MDC लोग BGP चले जाएंगे शायद उनको लिखने के लिए और कुछ है नहीं उनके पास और उनको थोड़ा सा तीप्रा मौथा से जलन भी है कि एक अंचुलिक पार्टी जिसने ना BGP से रुपया लिया जिसने ना कॉंग्रिस से कुछ किया जिसने CPM को हराया वो साशन कैसे कर रहा है सेंटर में भी कोई हल्प करने वाला नहीं स्टेट में भी कोई हल्प करने वाला नहीं तो ये जन जाती, आंचुलिक पार्टी कैसे साशन कर रहा है, शायद थोड़ा सा जलन भी है ठीक, मैं एक बात क्लेली बोलना चाहता हूँ हम, हमारा डिमांड ग्रेटर तिप्रा लैंड का है और अगर कोई को भी हमसे बात करना है, तो राइटिंग में हमको ये अशॉरंस देना पड़ेगा उनको हमारा डिमांड एक कॉंस्टिटूशनल सम्विधान के अंदर एक सेटल्मेंट का है अगर गवर्मेंट अव इंडिया को लगता है, या कोई और पार्टी को लगता है कि उनके पास जादा अच्छा आइडिया है, तो हमारे सामने खुल्लम खुला आकर मिले और राइटिंग में दे कि आपका क्या सेलूशन है, आपका क्या सुझाओ है लेकिन आप ये नहीं बोल सकते हैं, सेंटर ये नहीं बोल सकता कि हमारे तीप्रासा लोगों को जैसे 40 साल से रखा गया था, जैसे 70 साल से साशन किया गया है उनको जैसा दिया गया है, वैसे ही मैं खुश रहो, हम आपको और कुछ नहीं देंगे अगर उनको हमारा बारे सोचना है, तो उनको राइटिंग में देना पड़ेगा और ये राइटिंग में तीप्रासा के सामनी ले जाओंगा और जब तीप्रासा बोलेगा ठीक है, तो बुबागरा बोलेगा ठीक है बहुत लोग हमारे मौथा से जलते हैं बहुत लोग हमारा थानसा को तोड़ने की कोशिश करते हैं मैंने हमेशा बोला है कि गोली तीप्रासा मारता है लेकिन ओर्डर कहीं और से आता है तो हमारा थानसा को अगर हमने एक बरकरार रखा 10-11 महना तो हम 70 साल का जवाब 2030 में दे सकते हैं आज तक इतना रुप्या नहीं बना है इतना रुप्या नहीं छपा है वो जो बुबागरा को खरीच सके मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए मुझे सिर्फ तीप्रासा के लिए constitutional solution चाहिए अगर कोई इसको writing में देता है तो ठीक है अगर नहीं देता है तो जीतेगा तो जीतेगा हारेगा तो हारेगा लेकिन भुबागरा तीप्रासा के लिए fight करते रहेगा बेलाइनो हमबाई धन्यवाद